ये मिक्स दाल का चिला है इसमें है इसमें आप कोई भी डाल डाल सकते हैं मेरे पास तो बस मसूर की डाल थी चने की डाल थी और उड़त की डाल थी तो ये छिलकी वाली सारी डाल थी तो मैंने बस बनाया बच्चों के भरमाइस वे तो इसमें क्या करना है एक कप चावल ले ने अखे लोगाँ लगाओं, तेका काल पर के दीजेले के राद थे वता हैंजने करने की लिंमे और दीजने के गए तरने के सिर्फ के देखेंगएझे नहीं टूम करूगाँ ज्रूआज्य पर फिके शुजरम कईने केसे चागणंते करें तरने में लिए किलिए यह या फिर तीन से चार गंटे भी आप सोग करके रख सकते हैं और इसे grinder में डालके एक अच्छा सा स्मूथ सा paste बना लेंगे इस तरह से पानी अपने हिसाब से डाले बहुत पतला better नहीं होना चाहिए देखिए इस तरह से इसका better होना चाहिए तो इसको डालिए और इसको पिसी दो बार में या तीन बार में इसका paste बन जाएगा जिस हिसाब से हमारी डाल होगी तो यहाँ पे मैं एक बार मैं इसको grant कर ली हूँ अब मैं दूसरी जो बच्ची हुई डाल है वो डालूँगी और साथ में मैं डालूँगी दही तो आप दही या पहले वाले में भी डाल ले या लाश्ट वाले में भी डाल ले लकिन दही डालना इसमें जरूरी है जिस तरह से डाल है जिसे यहाँ पे मैं 4 टूबल इस्पून दही डाली हूँ और उसके साथ दही डालके grant करके paste बरा ली हूँ जब सारे चीजे paste हो गए तो नमक डालके इसको mix करना है अच्छे से जब यह mix हो जाएगा तो इसे mix करने के बाद भी थोड़ा सा 2 घंटे के लिए इसको रख दीजिए अगर हो सके तो अगर time नहीं है तो आप तुरंद भी इसको बना सकते हैं इसमें कोई वो नहीं है बस आप इसको तुरंद बनाये तो भी खाये तो अच्छा लगेगा और इसमें लास्ट में डालेंगे इनो तो फ्रेंट्स मैं इनो डालना मतलब मैं दिखाने पाई हूँ इसमें जरू डालें और अपनी कटी हुई जितनी सारी बेजी टेबल हो ज जालें और यह सबी जीजों को अच्छे से मिक्स करें नमक अपने टेस्ट के अनुसार देख लें आप फिर मिर्चा लाल मिर्च पाउडर थोड़ा से डालें अगर आपको तीखा पसंद है तो वरना इस क्यों कर सकते हैं इसे हरी मिर्च से भी काम चल जाएगा और थोड़ में तो आप इनु डाल दीजिए फिर रासे ओयल में थोड़ा सा सफेद तील लीजिए और एक टेवल स्पून तेल से इसको बनाईए यह बहुत ही हेल्दी बच्चों के लिए तो एक तम ब्रेपफास्ट के लिए एक दम सूपर डूपर रेसिपी है यह सभी को पसंद आने इसको जितना पतला आप हो सके आप कर लिजिए अपनी हिसाब से और इसका ज्यादा बेटर पतला नहीं रहेगा तो यह हो जाएगा अच्छे से तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई हो यह आसान से रेस्पी तो मिलते हैं नए और इंट्रेस्टिंग रे झाल